दोस्तो भरत सरकार की ओर से हर घर तिरंगा 2.0 को लॉंच कर दिया गया है जिसमें दोस्तो हर व्यक्ति को एक बड़े साइज का तिरंगा मिलने वाला है जियां दोस्तो इस तिरंगे को प्राप्त करने के लिए आपको सिर्फ एक छोटा सा ओर्डर लगाना है और आपको ये तिरंगा मिल जाएगा दोस्तो इस तिरंगे का साइज तो काफी ज़्यादा बड़ा है लेकिन इसका प्राइस काफी ज़्यादा कम रखा गया है जो कि है सिर्फ 25 रुपे पर फ्लैग जियां दोस्तो अगर आप चाहें तो एक से ज़्यादा यानि की पांच फ्लैग आप सिर्फ 25 रुपे कोश्ट पेग करने पड़ेंगे दोस्तो आप कैसे इस फ्लैग को पास सकते हैं और कैसे ये बाइपोश्ट आपके पास आएगा सारा प्रोसेस आज की इस वीडियो में मैंने बताया है तो यार वीडियो पूरा एंट तक देखते रहें बिना स्केप किये दोस्तो मैं तो जा रहा हूँ अपने लिए अपना एक फ्लैग ओडर करने यानि की तिरंगा ओडर करने जो कि मैं अपने छट पर लहराओंगा 15 अगस्त के दिन तो यार आपको भी पीछे नहीं रहना है आपको भी आजादी के महा अमरित उत्सब को मनाना है हर घर तिरंग लहराना है तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन के कोई भी एक ब्राउजर को ओपिन कर लेना है यहाँ पर आपको ब्राउजर में टाइप करना है यह पोस्ट ऑफिस आप करेंगे आपके सामने यह विबसाइट आ जाएगी जो वि सिंपले से उपर जो बैनर दिख रहा है यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले वाला जो बैनर है यहाँ पर आप देख सकते हैं हर घर तिरंगा का एक बैनर आपको देख रहा होगा और यहाँ पर आप थोड़ा जूम करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लेक ह to purchase flag का एक option आपको यहाँ पर दिख रहा है ठीक है और साथ यहाँ पर आप देख सकते हैं 13 अगत से लेकर आप 15 अगत तक अपने घर पर हर घर तिरंगा का महातुसब मना सकते हैं यानि कि जो भी तिरंगा आपको दिया जाएगा यहाँ से जो भी purchase करेंगे आप वो यहाँ पर कम price में आपको मिल जाएगा तो कैसे खरीदना है यहाँ पर आप देखते रही है वीडियो को यहाँ पर आप देख सकते हैं हर घर तिरंगा का option इसी वाले option पर खरीदने के लिए ठीक है जैसे ही आप हर घर तिरंगा वाले बैनर वाले option पर क्लिक करेंगे आपके सामने ऐसा interface आ जाएगा यहाँ पर आपको लहराता हुआ तिरंगा दिखाए देगा और साथ यहाँ पर आपको price भी दिख जाएगा इसका price है सिर्फ और सिर्फ 25 रुपिया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर कुछ instruction दिए गए हैं जो कि मैं आपको पढ़कर सुना देता हूँ selling the national flag of India under हर घर तिरंगा 2.0 the dimension of national flag is 20 inches into 30 inches without flagpole the selling price of the flag रुपिज 25 यहाँ पर आपसे कहा जा रहा है जो भी आपको तिरंगा मिलेगा वो 20 into 30 inch का होगा और पर तिरंगा यानि कि पर flag आपको 25 रुपे कर पे करने पड़े गए अगर आप एक से जादा तिरंगा लेना चाहें तो भी यहाँ से आप ले सकते हैं आप एक बार में 5 तिरंगा यहाँ से ले सकते हैं यानि कि 5 flag आप यहाँ से purchase कर सकते हैं कैसे buy करना है इसे यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे एक option देख रहा है आपको buy now का और साती सात यहाँ पर आपको एक option देख रहा है देखिए एक पर select रहेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक तिरंगा यहाँ पर select है और यहाँ पर buy now का option मिल जाता है आपको buy now वाले option पर click कर देना है अब जैसे यहाँ पर आप buy now वाले option पर click करेंगे यहाँ पर आपको enter mobile number का option मिलेगा यहाँ पर आप अपना mobile number type करेंगे और mobile number type करने के बाद send OTP पर click करेंगे तो OTP फिल करने के बाद यहाँ पर आपको verify OTP का option मिलेगा आपको यहाँ पर click कर देना है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो verification है वो successfully हो चुका है अब यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो flag है हमारा वो in stock है यानि कि हमें flag जो है मिल जाएगा अब यहाँ पर आपको नीचे scroll करना है यहाँ पर आप देख सकते हैं delivery address का option आपको मिल रहा है यहाँ पर आपको अपना full name type कर दिना है उसके बाद यहाँ पर आपका mobile number जो है वो already आ जाएगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर email id का option मिल रहा है यहाँ पर आप अपना email id fill कर सकते हैं यह optional है आप चाहे तो कर सकते हैं वनना आप इसे ऐसे ही छोड़ सकते हैं इसके बाद यहाँ पर आपको option मिल जाता है देखिए पिन कोड का आप यहाँ पर अपना पिन कोड फिल करेंगे उसके बाद यहाँ पर आप अपना district, town वगरा यहाँ पर फिल करेंगे उसके बाद यहाँ पर आप अपना state select करेंगे और यहाँ पर आपको नीचे एक box मिलता है देखिए complete address का यहाँ पर आप अपना complete address fill करेंगे उसके बाद यहाँ पर proceed to payment वाले option पर click करेंगे तो जैसे यहाँ पर आपका address fill हो जाए उसके बाद यहाँ पर आपको देखिए proceed to payment का option मिलेगा आपको यहाँ पर click कर देना है यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा वेट करना होगा यह आपको redirect कर देगा पेमेंट पेज पर तो यहाँ पर आपको पेमेंट के काफी सारे options भी मिलने वाले हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें UPI, wallet, credit card, debit card, net banking और whatsapp और pay ATM का option मिल चुका है ठीक है तो यहाँ पर हम UPI के माद्धिम से पेमेंट करने वाले हैं तो यहाँ पर हम UPI वाला option चूस करेंगे इसके बाद यहाँ पर आप कौन से UPI एप का इस्तेमाल करना चाहते हैं वो यहाँ पर आप चूस करेंगे तो यहाँ पर हम फोन पे से पेमेंट करेंगे यहाँ पर हमारे सामने ऐसा इंडरफेस आ चुका है यहाँ पर हमें अपनी फोन पे UPI ID टाइप करने के लिए कहा जा रहा है तो यहाँ पर हम अपनी ID टाइप करेंगे और वेरिफाई पर क्लिक करेंगे इसके बाद यहाँ पर verify हो जाने के बाद यहाँ पर proceed पर click करेंगे अब हमें जाना होगा अपने phone pay app में तो जैसे यहाँ पर हम आ जाएंगे उसके बाद यहाँ पर हमें history open करनी है तो जैसे यहाँ पर हम history open करेंगे यहाँ पर देखिए payment करने का एक option आ गया है यहाँ पर हमें pay का option मिल रहा है यहाँ पर आप paper click करेंगे paper click करने के बाद यहाँ पर आपको फिर से paper click करना है और अपना UPI pin टाइप कर देना है UPI pin टाइप करते ही आपका payment successful हो जाएगा so यहाँ पर आप देख सकते हमारा जो payment है वो successful हो चुका है और यहाँ पर हमारी सारी details हमारे सामने आ चुकी है अब यहाँ पर हमें हमारा जो तिरंगा है वो बहुत जल्द हमारे घर पर मिल जाएगा by post so I hope वीडियो आपके लिए helpful होगी अगर आपके मन में अभी भी कोई भी confusion बाकी है तो आप मुझे comment करके पोच सकते हैं